हाय फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम कुछ इम्पॉर्टेंट क्वालिटीज़ अपने अपने पर्सन की या फिर कोई भी ऐसे इंसान की जो हमें ATTRACT करती है अपनी तरफ, वो कौन कौन सी क्वालिटीज़ हैं उनके बारे में बात करने जा रहे हैं। ओके, अच्छा, इनिशियल स्टेज पे मैं बोलूँ, सबसे पहला अगर किसी चीज़, कोई इंसान का कोई चीज़ हमें ATTRACT करता है तो वो उसकी फ़िज़िकल अपीयरेंस होती है, डेफिनेटली उसका फाइनेंशियल स्टेटस होता है, उसमें एक क्लास होता है जो चीज़ें हमें ATTRACT करती हैं। लेकिन ये चीज़ें हमेशा के लिए नहीं होती। आप फिज़िकल अपीयरेंस से या फिर फाइनेंशियल स्टेटस से या फिर उनका जो क्लास है उससे आप इनिशियल स्टेज पे प्यार कर सकते हो, इनिशियल स्टेज पे वो चीज़ें आपको ATTRACT कर सकती हैं, लेकिन जैसे जैसे आप उनके साथ समय व्यतीत करने लगोगे, टाइम स्पेंड करने लगोगे, जो मेन चीज़ें मैटर करती हैं रिलेशनशिप में या इंसान में वो कुछ और होती हैं और वही चीज़ें हमें हमेशा के लिए अपने पर्सन की तरफ या उस इंसान की तरफ अट्रैक्टेड रखती हैं। ओके, ये कौन सी चीज़ें हैं? ये सिर्फ Specific person की बात नहीं कर रही हूँ मैं, ये हमारे नाते, रिश्तेदार, सगे संबंधी, उनमें भी ये चीज़ें हो सकती हैं या उनको छोड़ के बाकी किसी अन्य इंसान में भी यही चीज़ें हमें ज़्यादा ATTRACT करती हैं, ठीक है, जिनसे हम थोड़े टाइम का रिलेशनशिप हो गया है तब इनिशियल स्टेज पे जो करता है चीज़ वो मैंने बता दी है। आते हैं, देखते हैं कौन कौन सी चीज़ें हैं। सबसे पहली बात, जेंटलनेस। आपके पर्सन का जेंटल होना। जेंटलनेस मतलब बहुत प्रेम से बात करना, तरीके से बात करना। कोई इंसान कभी अगर परेशानी में है, दिक्कत में है, तो उसे कुछ समझाना, उसे तरीके से निकालना बाहर, वो जेंटलनेस बहुत अट्रैक्टिव होता है। ओके, अगर आपको लगे कि आपका पर्सन बहुत जेंटल है, किसी के साथ भी ही इज़ वेरी जेंटल, तो आपको वो चीज़ एक समझ लो कि बहुत खिंचाव लगेगा, एक बहुत आप प्राउड फील करोगे उस चीज़ पे। ओके, तो ये चीज़ें जो ATTRACT करती है ना, ये वो भी चीज़ें आप मान सकते हो जिन चीज़ों पर आपको अपने पर्सन के लिए एक you know proud वाली फीलिंग आए दैट मेरे पर्सन में ये सारी बातें हैं। ओके, सेकेंड इज काइंडनेस। दोनों सेम ही ऑलमोस्ट। काइंड हार्ट होना, किसी भी इंसान के लिए, कोई नीडी इंसान है उसके लिए एक दया भावना होना, हर किसी के लिए एक दया भावना रखना, ठीक है। केयर, और केयर सबसे पहले हमारे ऊपर ही आता है कि जो पर्सन हमारा है वो हमारी कितनी केयर करता है, उसकी बातों में वो झलकता है, उसके बिहेवियर में वो दिख जाता है। तो वो केयर वाली जो फीलिंग है, जो इमोशन है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। एंड ये चीज़ हमेशा ATTRACT करके रखती है हमें अपने पर्सन की तरफ। जिस पल हमें ये लग जाए कि मेरे पर्सन को तो मेरी कोई केयर ही नहीं है, वहीं से हमारा मन हटना शुरू हो जाता है। ओके, सो ये दिल को जो बांध के रखता है, यही सारी फीलिंग्स हैं। सैक्रिफाइस, सैक्रिफाइस का मतलब क्या? कि वो इंसान आपके लिए अपना टाइम निकाल रहा है, अपने पैसे तक खर्च कर रहा है, अपनी आ, कोई भी वैल्यूएबल चीज़ को भी छोड़ के आपके पास आया है। तो ये जो सैक्रिफाइस हम देखते हैं ये भी बहुत ATTRACT करती है हमें, ठीक है। सो सैक्रिफाइस बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है रिलेशनशिप में, और हर किसी को थोड़ा बहुत तो एक दूसरे के लिए करना ही पड़ता है सैक्रिफाइस, तभी हमें समझ आती है कि हमारी अहमियत कहाँ पे थी, कि हमारे लिए वो क्या छोड़ सकता है। ओके, इसके बाद अगर एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट मैं यहाँ पे बोलूँ तो कम्युनिकेशन, कि वो बात कैसे करते हैं आपसे। आप जब उनसे बातचीत कर रहे हैं तो एक होता है ना कि अरे उसे तो बात करने का ढंग ही नहीं पता, तमीज़ ही नहीं पता बात करने की। तो कम्युनिकेशन स्किल अगर अच्छी है आपके पर्सन में या किसी में भी जिससे आप पहली बार मिले हैं, पहली बार की मुलाकात के बाद आप जब मिलने लग गए और आपको उनकी कम्युनिकेशन स्किल में दम नज़र आता है, मतलब ऐसी कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए कि बहुत तरीके से रिस्पेक्ट भी रहे उसमें, अपनी बात भी वो रख पाएँ और शब्दों का चयन बहुत अच्छा हो, ठीक है। ऐसे नहीं कि कुछ भी बस बोले जा रहे हैं बोले जा रहे हैं उसको हम समझ रहे हैं कम्युनिकेशन। नहीं, कम्युनिकेशन टोटली डिफरेंट होता है। आप अपने विचार, अपने थॉट्स को एक्सचेंज कर रहे हो और दूसरी की बात सुन भी रहे हो। ओके, सो कम्युनिकेशन में सिर्फ बोलना नहीं होता कि आप सिर्फ बोले जा रहे हो, आपको अच्छा श्रोता भी होना होता है, सुनना भी पड़ेगा, ठीक है। सेवेंथ इज इंटेग्रिटी, अखंडता। आपके लिए वो डेडिकेटेड हैं, हर काम कर सकते हैं। ओके, सो ये भी इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। देन इसके बाद अगर मैं आऊँ एनकरेजमेंट, जो आज के डेट में मैं बोलूँ रिलेशनशिप में ये फैक्टर तो होना ही चाहिए एनकरेजमेंट वाला, कि एक दूसरे को प्रोत्साहन दो, एक दूसरे को आगे बढ़ने के लिए आप हमेशा कुछ ना कुछ बोलो, कुछ ना कुछ बातें ऐसी करो, एनकरेज करो आगे बढ़ने के लिए। ओके, कभी भी एक दूसरे को खींचो मत, पैर पीछे मत खींचो। मान लो हो सकता है कि आ, मेल, जो मेल कैरेक्टर्स हैं उनके लिए बोल रही हूँ कि कभी कभी होता है गर्लफ्रेंड्स या आपकी जो पार्टनर हैं, फीमेल पार्टनर हैं, उनको होता है कि हम कुछ करना चाहते हैं लाइफ में, कुछ आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन आप क्योंकि अपने फैमिली के बंधन में हैं और आपके यहाँ शायद वर्किंग अलाउड नहीं है, तो आप उनको खींचें, उनको रोकें, वैसा मत करिए। आपको अपने पर्सन को एनकरेज करना है, ठीक है। हाँ, एक राइट पाथ पे एनकरेज करना है। ऐसा ज़रूरी नहीं होता कि जिस पाथ को उन्होंने सेलेक्ट किया है हो सकता है कि वो गलत हो या फिर वो उतना कंफर्टेबल ना हो, ठीक है, उतना सही नहीं हो, तो आप उनको कहीं और का रास्ता दिखा सकते हैं, कोई और बात। लेकिन हाँ, अपने पर्सन को हमेशा के लिए खींच लेना, रोक देना गलत बात है। सो एनकरेज करते रहिए, encouragement is very very important. Honesty, नींव है रिलेशनशिप की, नींव है Specific person की। ओके, आपके Specific person आपके साथ कितने ऑनेस्ट हैं और ये हमें बहुत अच्छे से पता चल जाता है उनके बिहेवियर से, उनके आ, जो भी वो हमसे मिलने आ रहे हैं, बातें कर रहे हैं, उनके हर एक्टिविटी से, उनके हर वर्क से हमें पता चल जाता है उनकी ऑनेस्टी का। सो ऑनेस्ट रहिए, जो भी बातें हैं साफ़ सुथरी सीधे सीधे रहनी चाहिए। ऑनेस्टी बहुत इंपॉर्टेंट है। ह्यूमर, यस, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये ये मैं बोलूँगी ह्यूमर एक ऐसी चीज़ है ना कि आ, किसी को भी आकर्षित कर ले, जिसको बातों को बनाना आता है अच्छे से। जोक्स भी ऐसे होने चाहिए ना कि जिस पे हमें लगे कि हाँ इस जोक का कोई मतलब है, बेवजह के जोक्स नहीं, वो आपकी वैल्यू को डाउन कर देते हैं और कुछ नहीं होता। वो जोक्स नहीं लगते, वो ऐसा लगता है कि आपको कुछ पता ही नहीं, बस कुछ भी बोले जा रहे हो। ओके, सो ह्यूमरस होना, ह्यूमर का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड ये सारी चीज़ें सिर्फ आपके Specific person में अगर होंगी तो आपको ATTRACT करेंगी, लेकिन सेम चीज़ें आप में भी होनी चाहिए ताकि आप भी यही सब चीज़ों के बल पे सामने वाले को you know वो फीलिंग दे पाओ कि वो आपको आपकी तरफ अट्रैक्टेड रहे, वो भी आप में वो अट्रैक्शन की पावर्स देखे जो आप उनमें देख रहे हो जब ये चीज़ें होंगी तो। अफेक्शन, वो हग, वो होल्ड करना हाथों को, वो कंफर्ट देना एक दूसरे को, that affection is very important. ठीक है, मान लो हम हैं कहीं पे और थोड़ा सा हो सकता है कभी सैड हैं, डाउन है, ओके, एंड सामने वाला पर्सन आया बस बातें बना के और चला गया, तो क्या वो हमें अट्रैक्टिव लगेगा उस वक्त? नहीं, उस वक्त हमें किसी का कंसोल चाहिए, किसी का एक वो हाथ चाहिए, हम कहते हैं ना एक कंधा चाहिए जिसमें हमें सिर रखना है। क्या वो कंधा क्या हमें सोने के लिए चाहिए? नहीं नहीं नहीं, वो सिर्फ एक इमोशनल आपको सपोर्ट मिलता है उससे, और इमोशनल सपोर्ट जो भी इंसान दे उस वक्त, उससे ही हम बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड फील करते हैं। Okay, so emotional support is very important. And effort, effort इस बात में कि आपसे मिलने आना, आपके लिए कुछ करना, आपको कॉल करना, अपने व्यस्त शेड्यूल में से भी टाइम निकालना और आपके लिए काम करना। सो, ये जो अफ ये जो ये जो कोशिश उनकी होती है, ये भी चीज़ें हमें बहुत ATTRACT करती हैं कि इतने बिजी शेड्यूल में से, मान लो उनके घर में कोई बहुत बड़ा फंक्शन है, मैरिज फंक्शन चल रहा है, कोई फंक्शन है, काफ़ी सारे लोग हैं, रिश्तेदार हैं, सब आए हुए हैं, ठीक है, और उन सब के बीच से वो टाइम निकाल के आपको कॉल कर रहे हैं, तो ये चीज़ बहुत अट्रैक्टिव होती है, बहुत ज़्यादा हमें अपनी वैल्यू रियलाइज़ कर आती है, पता चलता है कि हमारे लिए उनके दिल में कितनी वैल्यू, कितनी अहमियत है।
ये उनकी ज़िंदगी।
एंड ये बहुत बहुत अट्रैक्टिव है, बहुत बहुत अट्रैक्टिव होता है कि जब सारे भीड़ में सारी दुनिया को छोड़ के हमारा पर्सन हमसे बात करे, हमारे लिए सोचे, ये ख्याल ही हमें इतने टॉप प्रायोरिटी पे रख देता है ना कि सारी दुनिया एक तरफ थी उस वक्त तो मैं उनके दिलो दिमाग में था या थी। सो, ये आ, कुछ बातें हैं जो यस बहुत अट्रैक्टिव होती हैं, ATTRACT करती हैं हमें। और ये बातें मैंने यहाँ क्यों बताई हैं? इसलिए कि सिर्फ हमेशा इनिशियल बातों पे ही कंसंट्रेट मत करिए, इन सब फैक्टर्स को भी, इन सब चीज़ों को भी अपने अपने पर्सन में आप लोग कभी परखने की कोशिश कीजिए कि ये सारी चीज़ें हैं कि नहीं हैं। ओके, सो यस, इनसे रिलेटेड नेक्स्ट वीडियोस भी मैं कुछ कुछ लाऊंगी ताकि आप लोगों के ना थॉट्स, मन में कोई अगर चीज़ें हैं तो उनको हम कैसे क्लियर कर पाएँ। Okay, so that's all guys, thank you so much and God bless you all.